नमस्कार, मैं हर्ष सिंह और आपका स्वागत है हमारे चैनल Ds4 News में। और आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं राम सेना प्रमुख Vishnu Vinodnam Maharaj जी। तो आज हम कई मुद्दों पर चर्चा करने वाले हैं जो कि राजनीतिक मुद्दे होंगे। तो चलिए मैं शुरू करता हूं अपने पहले सवाल से। तो विष्णु विनोदनम जी, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि हाल ही में जो प्राइवेटाइजेशन है वो हम देख रहे हैं कई क्षेत्रों में किया जा रहा है इस सरकार द्वारा। हमने पहले देखा कि लाल किला, एयरपोर्ट, भारत पेट्रोलियम और अब रेलवे का निजीकरण किया जा रहा है। तो आपको क्या लगता है कि आखिर क्या मुख्य वजहें हो सकती हैं इसके पीछे?
देखिए, ये सरकार जब से आई है, सरकार कम कहीं ना कहीं एक किसी पक्ष की चाटुकारिता करती हुई दिखाई दे रही है और कहीं ना कहीं कुछ ही घरानों की विषय के लिए काम कर रही है। हर चीज़ को ये प्राइवेटीकरण में, चाहे वो रेलवे हो, चाहे वो आ, हमारी दूरसंचार सेवा आ, हो, सभी को ये, चाहे वो आपने अभी कहा लाल किला, तो ये एक बड़ा दुर्भाग्य है क्योंकि ये एक ऐसा लगता है कि किसी साजिशन तहत इस देश को फिर से गुलाम बनाने के लिए चल रही है। तो इनकी मंशा बड़ी ख़तरनाक महसूस होती है और इस देश के लिए कहीं ना कहीं ये गलत दिखाई देता है।
अच्छा, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हमारे जो भारत देश में जो गरीब लोग हैं, जो आम परिवार से संबंध रखते हैं, उनकी संख्या काफ़ी तादाद में है। और हम ये भी देखते हैं कि लोग अक्सर रेलगाड़ियों में चालू डिब्बे में सफ़र करते हैं। अगर हम बात करें किसानों की, तो उनके पास इतने पैसे नहीं होते कि वो अपनी सीटें रिज़र्व करवा के यहाँ आ सके। तो ऐसे समय में अगर निजीकरण कर दिया जाता है रेलवे का, तो आखिर उसमें फिर चालू डब्बे की कोई संभावना नहीं होगी। तो आखिर इस पे आम जनता की जेब खर्च पर क्या असर पड़ेगा?
देखिए, गरीबों के लिए तो काम ही नहीं कर रही, गरीबों को एक ख़त्म करने का काम कर रही है। इसमें ये गरीबी को हटाने के लिए काम नहीं कर रही, गरीबों को हटाने के लिए काम कर रही है। कहीं ना कहीं बहुत ही जल्द जिस तरीके के हालात इस देश में पैदा हो गए हैं, तो इसका बहुत बड़ा असर उन गरीबों पर ही पड़ेगा। ये जो भुखमरी के हालात धीरे धीरे पैदा होते जा रहे हैं, बैंकिंग सेक्टर ख़त्म होते जा रहे हैं, व्यापार ख़त्म होते जा रहे हैं, नौकरियां ख़त्म होते जा रही हैं, तो ऐसा लगता है इसका सबसे बड़ा खामियाजा मध्यम वर्ग को और निम्न वर्ग को ही भुगतने को मिलेगा और कहीं ना कहीं ये लोग उसकी चपेट में आ रहे हैं। तो इसलिए एक ये समझने योग्य बात है कि दिशाविहीन सरकार चल रही है, एक नेतृत्व करने वाली सरकार नहीं है। अब विपक्ष भी बड़ा कमज़ोर सा दिखाई दे रहा है, ऐसा लगता है कि एक नेतृत्व खत्म हो गया है इस देश से। बहुत बुरे हालात नज़र आ रहे हैं, वेनेजुएला जैसे हालात नज़र आ रहे हैं इस देश में, क्योंकि ये एक बड़ा देश है तो धीरे-धीरे ये समझ में आ रहा है, लेकिन अब लोगों की समझ में आना शुरू हो गया है। लोग कहीं ना कहीं बिलख रहे हैं, जिन्होंने इनको शौक-शौक में मतदान कर दिया, अब उनको लगता है कि मैंने बहुत बड़ा गुनाह कर दिया, गलती कर दी। ये गरीबों के हित के लिए।
अच्छा, जैसे आपने बात कही एक कमजोर विपक्ष के बारे में, तो आखिर आज के समय में हम किसे एक ऐसे विपक्ष की भूमिका पर रख सकते हैं जो अपने विपक्ष के कार्य को सही से संभाल सके? क्योंकि हाल ही के मौजूदा समय में हम देखते हैं कि अगर congress पार्टी की बात करें तो congress की भी स्थिति डामाडोल नज़र आती दिखाई दे रही है। तभी ऐसा होता है कि हम हरियाणा की बात करें तो महाराष्ट्र की बात करें तो वहाँ पर अशोक तंवर और हम संजय निरुपम और देखते हैं कि हाल ही में सलमान खुर्शीद का भी बयान आया कि नेतृत्व की कमी यहाँ पर महसूस हो रही है। तो इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे कि वाकई क्या congress में विपक्ष पार्टी में नेतृत्व की कमी महसूस हो रही है लोगों को?
देखिए, एक नेता की कमी तो ज़रूर कमी महसूस हो रही है, क्योंकि एक वो नेतृत्व करने वाला, अब क्योंकि बहुत बड़े बदलाव congress ने किए हैं, अभी उत्तर प्रदेश में भी किया है, अब लग रही है congress अपने आप को बेटर करने के लिए, देखते हैं क्या बेटर होता है, लेकिन फिलहाल की डेट में एक नेतृत्व की कमी तो नज़र आ रही है, एक वो नेता नज़र नहीं आ रहा। एक बड़ा नेता की ज़रूरत है इस देश को, क्योंकि जिस तरीके से एक साजिशन तहत इस देश को ख़त्म करने के लिए काम किया जा रहा है, ऐसा नहीं है क्योंकि आ, ऐसा आ, बिल्कुल नहीं है कि खाली इस काम को modi जी ही कर रहे हैं, पूरी की पूरी एक टीम होती है देश के अर्थव्यवस्था को संभालने के लिए। खाली modi जी, yogi जी या अमित शाह ही नहीं करते, बाकी की जो बैक टीम होती है वो काम करती है। और ऐसा कैसे हो रहा है कि ये देश धीरे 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 अंधकार की तरफ चलते चला जा रहा है, तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी इंटरनेशनल साजिश नज़र आती है इस देश को ख़त्म करने के लिए। तो ये दिख रहा है, बाकी का देखते हैं। नेतृत्व, तो एक नेता की ज़रूरत तो ज़रूर है इस देश को, और कौन सा ऐसा नेता निकल करके आता है वो इस देश को देखना पड़ेगा। congress
अच्छा हम्म तो मेरा अब सवाल आपसे ये है कि आखिर आपको क्या लगता है कि कौन सा ऐसा नेता हो सकता है जो इस नेतृत्व को संभालेगा congress पार्टी के लिए? क्योंकि अगर मैं बात करूँ congress पार्टी की तो हम एक लंबे समय से देखते आए हैं जब से congress पार्टी बनी है तो यहाँ पर जो मेन लीड रोल में रहे हैं वो नेहरू परिवार ही रहा है, गांधी परिवार ही हमेशा रहा है, कोई बाहर का नेता आके यहाँ पर कमान कभी नहीं संभाली है। तो आज के समय में जब rahulgandhi ने अपने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया तो आखिर soniagandhi के सामने अब ये समस्या बनी हुई है कि ये नेतृत्व किसके हाथ में संभाली जाए। तो क्या अब इतिहास बदलेगा? क्या ये नेतृत्व की कमान किसी ऐसे नेता को मिलेगी जो गांधी परिवार से बाहर का होगा?
देखिए, ये congress का इंटरनल विषय है, लेकिन मेरा व्यक्तिगत मानना ये है कि एक मजबूत नेता की इस देश को ज़रूरत है और ऐसा लगता है कि अगर कोई मजबूत नेता अभी सामने नहीं उतरा तो देश बहुत बड़े गड्ढे में जा रहा है। और कोशिश कर रही है congress, ऐसा नहीं है, दिख रहा है क्योंकि जिस तरीके से बड़े बदलाव किए गए उत्तर प्रदेश में, एक बड़े स्टार को हटा करके एक ऐसे ज़मीनी व्यक्ति को लल्लू जी को लेकर के आए, तो ऐसा लगता है कि कुछ बड़े बदलाव अब congress करने जा रही है जो देश के हित में नजर आता है, ऐसा लग रहा है।
जैसा कि आपने अभी कई बार बोला कि हमारे देश को एक नए नेतृत्व की ज़रूरत है, तो क्या आपको नहीं लगता कि प्रधानमंत्री ये जो हमारे हैं नरेंद्र modi जी, वो एक ऐसे नेता हैं जो एक अच्छी दिशा दे रहे हैं भारत को?
देखिए, दिशा वो किस तरफ दे रहे हैं भारत खुद देख रहा है। आप लोग पत्रकार हैं, आप खुद जानते होंगे कि किस तरफ वो देश को लेकर के जा रहे हैं। देखिए, एक बोलना, बहुत अच्छी अच्छी बातें बोलना, एक रोड पे मदारी भी बहुत अच्छे भाषण दे लेता है, बहुत अच्छी डुगडुगी बजा लेता है, लेकिन भाषणों से देश नहीं चला करते। अगर देश चल रहे होते तो इतनी अर्थव्यवस्था नहीं टूट रही होती। जिस तरीके से देश की अर्थव्यवस्था टूट रही है तो ऐसा लगता है कि किसी मदारी के हाथ में इस देश को दे दिया गया है और वो डुगडुगी बजा रहा है, इसके अलावा बेसिक उसको कोई नॉलेज नहीं है।
तो अच्छा, आप ये बताइए कि जब हम यहाँ देखते हैं कि आर्थिक व्यवस्था जो है वो अपने एक बहुत ही खराब वक्त से गुजर रही है, वहीं पर जब भी हमारे प्रधानमंत्री किसी बाहरी देश का दौरा करते हैं, जैसे कि हाल ही में हाउडी modi जो कार्यक्रम ह्यूस्टन में किया गया, वहाँ पर उनसे ये सवाल पूछा गया जबकि हाउडी modi, तो उन्होंने भारत के बारे में सब कुछ अच्छा ही बताया। उन्होंने बोला कि हम यहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं, और उससे पहले वो रशिया में भी विजिट किए और वहाँ पर भी बिलियनों में उन्होंने कर्ज दिया। दूसरे देशों को कर्ज देने के लिए आपके पास बहुत पैसे होते हैं, लेकिन खुद का देश, खुद भारत और आरबीआई का खुद का कहना है कि भारत वो अपने आर्थिक संकट से गुजर रही है।
देखिए, हाउडी modi, modi कैसे हैं? modi और modi की टीम बहुत अच्छी है, भारतीय जनता पार्टी बहुत अच्छी होगी, लेकिन देश अच्छा नहीं है। एक राजा को पूरे देश की तरफ देखना चाहिए। और मैं ये कहूँ कि भारतीय जनता पार्टी के सभी लोग बड़े खुश हैं। देखो, एक चाटुकारिता अपनी जगह है, लेकिन जब देश के पूरे समूह की तरफ देखा जाता है तो वहाँ दिखाई देता है, जब इतने बड़े-बड़े सेक्टर के पसीने छूट रहे हैं, जीडीपी गिर रही है, तो यहाँ स्पष्ट होता है कि नेतृत्व में कोई ना कोई कमी है या ये एक साजिशन तहत इस देश को खत्म करने की एक साजिश है। ठीक है, जिस तरीके से आपने बात कही कि आरबीआई से पैसा अभी बैंक करप्ट हो रहे हैं, बैंक खत्म हो रहे हैं, दिवालिया हो, हो रहे हैं, जिस तरीके से बैंक दिवालिया हो रहे हैं उसी तरीके से सरकार भी दिवालिया होती है। अभी जो सरकार हम पीछे देखें तो ग्रीस में यही हाल हुआ था, सरकार तक दिवालिया हो गई थी। और जिस तरीके से लेकर के इस देश को चल रहे हैं, बहुत जल्द ही ये दिखाई देने वाला है कि सरकार दिवालिया हो जाएगी और लोग जो दुखी हैं वो रोड पे उतर जाएंगे, भुखमरी के हालात पैदा हो जाएंगे। तो ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं एक ऐसे नेता की ज़रूरत है जो इस देश को आकर के फिर दोबारा से संभाले। ऐसा लगता है कि ये बोलने वाला प्रधानमंत्री ज़्यादा अच्छा था कि वो जो शांत इस देश को लेकर के चल रहा था। बहुत अच्छा। ये विषय तो खैर जनता का है, उनको समझना है, लेकिन जैसे कि हम कुछ राजनीति की तरफ अपना रुख रखते हैं, थोड़ा सा उस तरफ ध्यान देते हैं, तो उसको देख करके ऐसा लगता है कि इस वक्त दिशाविहीन देश चल रहा है, एक दिशा नहीं मिल रही और एक पूरा का पूरा मीडिया का आडंबर दिखा करके एक माइंड प्रोग्रामिंग की जाती है ह्यूमंस की। तो
तो जैसा कि आपने एक शब्द का प्रयोग किया, चाटुकारिता, तो आज के समय में क्या आप मीडिया को भी एक ऐसा संस्थान मानते हैं, एक ऐसे संस्थान मानते हैं जो कि गवर्नमेंट द्वारा कंट्रोल किया जा रहा है? जैसे कि अगर हम मेन स्ट्रीम की बात करें, मेन स्ट्रीम मीडिया की बात करें, तो कई मुद्दे ऐसे होते हैं जो मेन स्ट्रीम मीडिया पे नहीं दिखाए जाते। तो आज आप इस मीडिया के बारे में क्या सोचते हैं कि लोकतंत्र में इसे एक चौथा स्तंभ माना जाता है, तो क्या वो अपना काम उसी प्रकार से कर रही है या नहीं?
देखिए, पहली बात तो लोकतंत्र को ख़त्म करने की बात करी जा रही है कि लोकतंत्र ख़त्म कर दिया जाए, जैसे कि विपक्ष को ख...
ख़त्म करने की बात आई है कि विपक्ष विहीन कर दिया जाएगा, देश विपक्ष को ख़त्म कर दिया जाएगा। न्यू इंडिया की बात कर रहे हैं तो वो जो न्यू इंडिया है वो न्यू इंडिया में विपक्ष को ख़त्म करने की बात कर रहे हैं। और जहां विपक्ष ख़त्म हो जाएगा तो वहाँ जो विपक्ष है, लोकतंत्र के दो पहिए होते हैं, पक्ष और विपक्ष। जब विपक्ष ही ख़त्म हो जाएगा तो एक तरफ हो जाएगी सारी सरकार। और ये कहीं ना कहीं इसमें मीडिया पूरा रोल अदा कर रही है। वो एक स्क्रिप्ट के ऊपर काम करती है, जो सरकार जिस स्क्रिप्ट को देती है सिर्फ उसी को लेकर के बात करती है, उसके इर्द गिर्द भी बिल्कुल बात करने की ज़रूरत नहीं महसूस होती। जहाँ से उनको पैसा मिलता है, जहाँ से उनको सारी सुविधाएं मिलती हैं। आप जैसे कुछ पत्रकार हैं जो सत्य को लेकर के चल रहे हैं, मैं आप लोगों को इस देश का बहुत बड़ा स्तंभ मानता हूँ। मैं आपको चौथा स्तंभ, कम से कम आप सच्चाई को दिखाने की बात तो कर रहे हैं, सच्चाई दिखा तो रहे हैं, लेकिन ये तो सच्चाई को छुपाते हैं। स्मोक news चलवाई जाती है, स्मोक news के ज़रिए सच्चाई को छुपाया जाता है और अश्लीलता परोसी जाती है। तो जब एक देश का जो मेन पिरल, पिलर है पत्रकारिता, मीडिया, जब ये बिकता है तो देश बिकता है, देश खत्म होता है।
अब मैं आपसे सवाल पूछना चाहूँगा कि आपने जैसे अब मीडिया को बहुत सराहा, तो हाल ही में हम देखते हैं कि सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन चुकी है जहां पर दुनिया के अन्य अन्य जगहों से खबरें आके दिखाई जाती हैं। जो news मेन स्ट्रीम मीडिया पर नहीं कवर की जाती वो सोशल मीडिया पर कवर की जाती है। और हाल ही में ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने ये भी ऑर्डर दिया कि जो भी फेक news चलाई जा रही है सोशल मीडिया पर उसके खिलाफ नए कानून लाए जाएंगे। तो क्या आपका ये, आपको ये लगता है कि ये सोशल मीडिया को कहीं ना कहीं सीमित करने की एक साजिश है, सोशल मीडिया के ऊपर सरकार अपना कंट्रोल करना चाहती है?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट की कुछ बातें काफ़ी हद तक सही भी है, क्योंकि यहाँ पर फेक news भी बहुत चलाई जाती है और वो भी एक पार्ट होता है, और आईटी टीम सरकारों की होती हैं जो इस काम को करती हैं, फेक news चलवाती हैं। तो कहीं ना कहीं बड़ा सही और गलत के बीच में दिखाया जाता है पूरा का पूरा चेहरा, और जहां पब्लिक गुमराह हो जाती है। तो ये जो मीडिया है इसके ऊपर बहुत कुछ निर्भर करता है, और जब मीडिया लय विहीन हो जाती है, बिक जाती है या गोदी हो जाती है मीडिया, तब बहुत बुरा असर देखने को मिलता है पूरे देश पे, पूरे समाज पे। गोदी नहीं होना चाहिए, किसी की गोद में बैठ जाना नहीं चाहिए, दोनों पक्ष को लेकर के चलना चाहिए। अभी आपने देखा होगा कुंभ के अंदर, कुंभ के अंदर सिर्फ modi जी, yogi जी की तस्वीरें ही चारों तरफ लगी थी। विपक्ष की rahulgandhi की या congress की एक भी तस्वीर पूरे कुंभ में नहीं लगाई गई। तो ये एक तरफा माहौल, एक पूरा का पूरा ह्यूमन प्रोग्रामिंग, किस तरीके से ह्यूमन को इन्फ्लुएंस किया जाता है, किस तरीके से ह्यूमन की प्रोग्रामिंग की जाती है, वो कौन सा पार्ट है। मैं बहुत जल्द आपके चैनल पे, क्योंकि मैं साइकोलॉजी मैंने पढ़ी है तो इस विषय को मैं गंभीरता से जानता हूँ कि किस तरीके से ह्यूमन प्रोग्रामिंग होती है। तो ये जो ह्यूमन प्रोग्रामिंग के पार्ट को ये modi सरकार, अब ये बीजेपी सरकार नहीं रही, ये modi सरकार हो गई। बीजेपी सरकार बहुत अच्छी थी, ये जो modi सरकार है ये बड़ा गलत कर रही है। यहाँ yogi जी जो हैं वो एक बहुत आ, मैं कह सकता हूँ सुलझे हुए व्यक्ति हैं, एक साधक हैं, संत हैं, बड़ा आ, उनका अस्तित्व है। लेकिन ये जो दो गुजराती बैठे हुए हैं इस देश में, वो कहा जाता है कि जिस देश का राजा व्यापारी हो वहाँ की जनता भिखारी होती है, ये ये कहा गया है। तो ये व्यापारियों ने इस देश की जनता को भिखारी बना दिया है। आज जो हालात पैदा हो चुके हैं देश में, और मीडिया फिर भी इस बात को कह रही है ऐसा तो कुछ नहीं दिखाई दे रहा। भाई आपको ही तो नहीं दिखाई दे रहा। आप जिन लोगों की जेब में पैसा नहीं है, ज़मीनें बिक नहीं रही, कारोबार हो नहीं रहे, तो बहुत बुरे हालात दिखाई देते हैं।
तो आखिर अब मेरा सवाल आपसे ये है कि हाल ही में हमने देखा कि हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह, वो फ्रांस में गए हमारा पहला राफेल विमान लेने, जिसके ऊपर हमारी राजनीति बहुत गरमाई हुई थी। और हमने देखा कि वहाँ पर उन्होंने उस पर ओम बना के और नारियल चढ़ा के उसकी जो भी है पूजा की, और उन्होंने ये कहा, जिसको सोशल मीडिया पर काफ़ी ट्रोल भी किया गया, कुछ लोगों ने इसकी प्रशंसा भी की, और राजनाथ सिंह का ये कहना था कि ये एक हमारी हिंदू संस्कृति का हिस्सा है। तो आप जैसे संत महात्मा हैं, आप उससे जो धर्म की आपको बहुत अच्छी समझ है, तो आखिर जब ये कहते हैं कि एक हिंदूवादी सोच की एक हिंदूवादी विचारधारा, तो आखिर सही माने मायने में क्या है हिंदुत्ववादी?
देखिए, एक तरफ modi जी इसी चीज को एक आडंबर मानते हैं, दूसरी तरफ वही पूजा करवा रहे हैं, और पूजा भी कैसे करवा रहे हैं बड़ा हास्यप्रद है। देखिए, जिसका काम है उसी को साझे। अब वहां वो अंगूठा टेक लोग अंगूठे से ओम बना रहे हैं, जब वो अंगूठे से ओम बना रहे हैं, अंगूठा टेक है, तो अंगूठा टेक ही सरकार चल रही है और वो ही अंगूठा टेक काम हो रहा है, तभी सारा का सारा अंगूठा दिखाया जा रहा है। ये अंगूठा दिखा करके ये क्या दिखाना चाह रहे हैं, वो क्लियर है, वो साफ है। जैसे कि आज वो कूड़ा बीनते हुए पूरे, वो कूड़ा नहीं बीन रहे, धीरे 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 कूड़े की तरह सब कुछ खत्म कर रहे हैं, निकाल करके फेंक फेंकने के काम हो रहे हैं देश को, चाहे वो बैंक हो, कारोबार हो, ये एक साजिशन तहत किया जा रहा है। जिस तरीके से मैं बार बार कह रहा हूं कि इस देश को एक नेता की ज़रूरत है, वो नेता इस देश को अब चाहिए। वो congress लेकर के आए या कहीं और से आए, लेकिन इस देश को अब एक बहुत बड़े नेतृत्व की ज़रूरत है, वरना इस देश में अब रहना बड़ा मुश्किल हो गया है। देखिए, राफेल इसलिए लाया गया था कि वो हमारे देश की रक्षा करे। अब राफेल की रक्षा के लिए नींबू मिर्च लगाए जा रहे हैं, तो नींबू मिर्च राफेल की रक्षा करेंगे और राफेल देश की रक्षा करेगा। ये बड़ा एक हास्यप्रद लगता है। ठीक है, जैसा देश को चला रहे हैं सब आपके सामने है, आ, बाकी आगे सब सामने आएगा। क्या राफेल देश की रक्षा करेगा या नींबू मिर्च राफेल की रक्षा करेंगे? जी।
अच्छा, राष्ट्रवाद को लेकर क्या कहना चाहेंगे? जैसे कि हम देखते हैं कि जो भाजपा की राजनीति है वो दो शब्दों पे बहुत आसानी से टिकी हुई है, एक है राष्ट्रवाद, दूसरा है धर्म। अब हम बात करें अगर राष्ट्रवाद की, तो राष्ट्रवाद तो एक अच्छी चीज़ है देश के लिए, तो आखिर क्यों आखिर गवर्नमेंट को इसके ऊपर आलोचना की जाती है? आप क्या समझते हैं, क्या है राष्ट्रवाद?
देखिए, राष्ट्रवाद एक राष्ट्र के लिए किया गया काम राष्ट्रवाद होता है। धर्म, धर्म से ही राजनीति चलती है। पहली चीज़ तो ये समझ लीजिए। अभी मेरी टीवी डिबेट्स में मेरे से पूछा जा रहा था कि एक संत को इतनी चिंता करने की ज़रूरत क्यों हो रही है। संत का एक धर्म होता है कि वो अपने देश की, अपने समाज की, अपने धर्म की रक्षा करे। वो खाली मंदिर में बैठ के घंटा ना बजाए। घंटा बजाने से कुछ नहीं होता। कहीं ना कहीं हर एक पहलू पर मुझे बोलना चाहिए, मुझे देखना चाहिए देश का राजा, देश का नेता क्या कर रहा है, दिशा विहीन हो रहा है, जिस विषय पे मेरे को बोलना चाहिए। मेरा खाली पहलू ये नहीं होना चाहिए कि सरकार मेरे को बैग भर भर के नोट दे रही है तो मैं उससे प्रसन्न रहूं, मेरे को बहुत सुख सुविधाएं दे रही है मुझसे, मैं उससे बहुत प्रसन्न रहूं, या मेरे को सुरक्षा, मेरा आडंबर तैयार कर रही है, मैं उससे बहुत प्रसन्न। ये मेरी नियति नहीं होनी चाहिए। मैं एक संत हूँ, संतुष्ट हूँ जो भी परमात्मा ने दिया, लेकिन मेरी एक दायित्व बनता है एक संत का कि मैं अपने देश की हर एक प्राणी की रक्षा के लिए बात करूं। जब तक मेरी सांसों में सांस है, मैं देश के लिए कोई भी गलत करेगा मैं उस पर टिप्पणी करूँगा, उस पर उंगली उठाऊँगा, ये मेरा कर्तव्य है।
और हमने ये भी देखा कि हमारे प्रधानमंत्री ने कई अभियान चलाए, जैसे कि स्वच्छ भारत को लेकर, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान को लेकर। लेकिन हाल ही में देखा गया कि उन्नाव केस और चिन्मयानंद केस, और आज ही की news में आया कि जो कुलदीप सिंह सेंगर है, सीबीआई के प्रवक्ता का ये कहना है कि जो उनके खिलाफ सबूत पुख्ता नहीं है, इसके चलते उनको सभी हत्या के जो इल्ज़ाम हैं उनसे बरी किया जाता है। तो आप क्या मानते हैं कि आखिर इस सरकार के अंडर हमारी जो बहू बेटियाँ वो सुरक्षित महसूस करती हैं या नहीं?
देखिए, हाल ही में बड़े हालात बुरे नज़र आए हैं। ऐसा क्यों दिखाई दे रहा है कि जितने बलात्कारी हैं वो भारतीय जनता पार्टी की हैं और चिन्मयानंद जैसे इतने मैं कहूँगा सुलझे हुए संत थे, जो सामने आया वो बहुत गलत नज़र आया कि चिन्मयानंद जी बाहर हैं और वो बालिका जिसने आरोप लगाया उसको जेल में भेज दिया गया। तो ये किस तरफ सरकार जा रही है? मैं वही कह रहा हूँ कि कहीं ना कहीं एक हिटलर शाही सी दिखाई दे रही है। मतलब जो सरकार चाह रहे हैं वो ये कर रहे हैं, जैसा ये चाहते हैं वैसा होता है, उसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। तो एक स्पष्ट क्लियर मैसेज है ये, ये आपको समझ लेना चाहिए कि यहाँ पर आप अब सुरक्षित नहीं हैं इस देश में। ये स्पष्ट क्लियर हो रहा है कि यहाँ आप अगर कुछ मुंह खोलेंगे तो आपको मार दिया जाएगा। ये हम लोगों को बहुत धमकियाँ आई हैं, मेरे ऑफिस पर जा कर के तोड़-फोड़ की गई, ठीक है, हमें गोली मारने की धमकियां तक दी गई। ठीक है, हम लोग तो संत हैं भाई, हम लोग जन्म और मृत्यु से परे होते हैं, ठीक है, हमें मार दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमें मारने से अगर आपका भला होता है तो आप कर लीजिए, लेकिन उस मासूम जनता को तो बकसिए जहां आप, आप बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करते हैं और वहां बेटियों के साथ इस तरीके का दुष्व्यवहार आप करते हैं, तो बड़ा दुख होता है कि ऐसा लगता है कि एक रावण राज इस देश में आ चुका है।
तो अब अब इस स्थिति से स्थिति को सुलझाने के लिए आखिर आम जनता को किस प्रकार से भागीदारी करनी चाहिए? क्योंकि आम जनता तो अपना जो वोट देके वो बहुत विश्वास करके किसी सरकार को बनाती है, किसी प्रधानमंत्री को चुनकर सामने लाती है, लेकिन उनके बावजूद फिर अगर कोई प्रधानमंत्री या कोई विधायक या कोई सांसद ऐसे निर्णय लेता है जो आम जनता के हक में नहीं होता, तो आखिर उस समय जनता क्या करे, उसके पास क्या चयन बचता है?
देखिए, पहली चीज़ तो जो मैं बार-बार कह रहा हूँ, एक नेतृत्व की ज़रूरत है। ऐसा कोई एक नेता ज़रूर आना चाहिए जिसको ये जनता सपोर्ट करे।
दूसरी बात, जनता अब इस सरकार को या किसी भी सरकार को बना रही है, ये उनकी बहुत बड़ी गलतफहमी है, बेवकूफ़ी है ये उनकी। जनता किसी सरकार को नहीं बना रही है, फिक्स्ड है, ईवीएम फिक्स्ड है। ईवीएम अब निर्णय करता है और निर्णय पहले ही हो चुका होता है कि किसको आना है, क्यों आना है, किस लिए आना है। तो ये अपने दिमाग से अब जनता, क्योंकि अब जनता के बीच में एक नेतृत्व की ज़रूरत है, उस जनता को चलाने के लिए एक नेता की ज़रूरत है और उस जनता को भी उस नेता को समझना पड़ेगा। अगर जनता अपने उस नेता को नहीं बना सकी तो जाहिर सी।